बिहार के मधुबनी के हरलाखी में सीएम नितीश कुमार की चुनावी सभा में लोगों ने आलू प्याज फेंका है आपको बता दे कि मंच्कियों और आलू और प्याज उच्छा ले गए हैं हलाकि इन में से कोई भी आलू प्याज सीएम तक नहीं पहुंचा इस दोरान नितीश कुमार रैली को संबोधित करते रहे उन्होंने कहा कि जितना फेकना है फेकते रहो जैसे ही नितीश कुमार की और आलू प्याज फेके जाने लगे उनके सुरक्षा कर्मियों ने आगे आकर मोर्चा संभला हलाकि नितिश कुमार ने अपना भाशन नहीं रोका बोले फेको जितना फेकना है उतना फेको उन्होंने सुरक्षा कर्मियों से भी कहा कि उन्हें रोकिये मत फेकने दीजिए इसके बाद लोगों किया और से आलू उप्यास फेकना बंद हो गया इस दोरान सीम नितिश कुमार ने अपना भाशन जारी रखा आलू प्यास फेकने के दोरान सीम नितिश ने सुरक्षा कर्मियों से कहा कि छोड़ दीजिए दो मिनट छोड़ दीजिए किसी पर ध्यान मत दीजिए विपक्ष पर सवाल करतेंवे उन्होंने पूछा कि जो आज नोकरी देने की बात कह रहा है पंद्रा सालों में कितने लोगों को नोकरी दी जंसभा को सम्मधित करने के दौरान सीम ने सरकार की और से विकास कारियों की उपलबधियोंको बताया उन्होंने कहा कि बिहार में 24,000 करोड से 2,11,000 करोड तक अर्थ विवस्था को पहुँचा कर प्रदेश में विकास करने का काम किया है पहले की सरकार के दोरान बिहार को 700 मेगावाट बिजली मिलती थी जिसको बढ़ा कर 6,000 मेगावाट पर पहुचा कर घर घर 24 घंटे बिजली देने का काम किया है मधुबनी पेंटिंग को उद्योग में परिवर्तन करने के लिए आर्यभट युनिवर्सिटी से जोड कर प्रशिक्षन के लिए सोराट में विद्याल्य देकर मिथला और मैथली का मान बढ़ाया है जन जाती और अती पिछले वर के लोगों को दे रहे हैं और खुप फेको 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 चोड़ दिजे चोड़ दिजे किसी पर ध्यान मत दिजे आप समझ सकते हैं समझ सकते हैं इसलिए जान दो और मालूं हो जाएगा रोजगार का कितना अवसर पैदा होगा हमने बता दिया किसी को मजबूरी में बिहार के बाहर जाना नहीं पड़ेगा और बिहार में लोगों के लिए पैदा होगा और आज जो बोलता रहता है सरकारी नौकरी हम बता देते हैं जब पंद्रा साल राज करने का मौका मिला दस साल बिहार जार खंडेक था पंद्रा साल में कितना को नौकरी मिला जी पंचानवे हजार और जब हम लोगों को मौका मिला तो हम लोगों ने छे लाग से जादा लोगों को सरकारी नौकरी दी और कितने लोगों को काम मिल रहा है चल रहा है और सबसे बड़ी बात है कि सिर्फ सरकारी नौकरी नहीं मिलती है कोई बोलता है उसको कखा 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 उसकी सीमा होती है काम करने का अवसर मिलेगा और जिस तरह की बाते हमने बताई नई टकनीक का ट्रेंग नई और जोगिक नीती जो बनी है उस और जोगिक नीति के माध्यम से हम लोग इतना जादा उद्ध्योग का और विकास करने जा रहे हैं जो बार से लोग आया आज लोगों को पता नहीं है कितनी बड़ी संख्या में लोग अब यहां काम कर रहे हैं तो बहुत ज़्यादा काम हो रहा है और लोगों को लोग उल्टा पुल्टा करते हैं और जान देजिए समाज में तो सब लोग ठीक हो नहीं सकता कुछ ने कुछ तो गरबर करेगा ही बाया दाया करेगा ही तो कुछ लोग तो ऐसा करने वाले हैं तो इसलिए हम तो उसकी कोई चिंता नहीं है हम तो आप कुछ लोगों के लिए अपना परिवार ही सब कुछ है और मेरे लिए पूरा बिहार एक परिवार है और लोगों की करना हमनों का धर्म है इसे मौका दीजिएगा बिहार बहुत आगे बढ़ेगा ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल इकन को फिलिक करें हमारी चैनल को लाइफ, शेर और सब्सक्राइब करें घंदेवाद अपर्फेक्ट वेन्यों वेडिन, लाँचिंग और पार्टी राजगराना और जोती गार्डन अजेबी बैंक्वेट्स एंटरप्राइब